नमस्कार दोस्तों, मैं RAHUL MISHRA और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल DCA पे। आप सभी कह रहे होंगे सर स्वागत गया आपका भाड़ में, ये बताओ कि 10 पीएम का इवेंट लगा करके 10 एएम पे लाइव क्यों आ गए हो? गलती से लग गया भाई, पीएम और एएम पर ध्यान नहीं गया और गलती से जो इवेंट था वो आपका 10 एएम का लग गया। अब आप कह रहे होगे सर ये बताओ कि 5 बजे की कभी कहते हो, कभी 6:30 बजे कहते हो, कभी 7 बजे कहते हो, कभी 8 बजे कहते हो, कितने बजे APPOINTMENT आता है? APPOINTMENT रोज सुबह आपका 5 बजे ही आएगा। कल कुछ अति आवश्यक काम के जाने की वजह से मैं कल APPOINTMENT प्रिपेयर नहीं कर पाया था, इसलिए मुझे सुबह उठ के इसको प्रिपेयर करना पड़ा। सुबह मैं उठ ही नहीं पाया क्योंकि कल काफ़ी ज़्यादा थक गया था। तो ये सब सारी चीज़ें छोटी-छोटी अभी मेरे साथ चल रही हैं जिनको मैं बहुत जल्दी मैनेज कर लूँगा, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों को धीरे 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 करके हम लोग स्ट्रीमलाइन कर लाए हैं और अब बाकी सारी चीज़ें भी स्ट्रीमलाइन हो जाएंगी। तो उम्मीद करता हूँ मेरी आवाज़ जो है वो आप सभी को सुनाई दे रही होगी और इन सब चीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा माफ़ी चाहता हूँ, क्योंकि अभी आप ये मानिए चलिए कि हम अभी छोटे हैं, छोटी सी टीम है, तो काफ़ी सारी चीज़ें मुझे खुद ही मैनेज करनी पड़ती हैं। तो कभी नींद आती है, कभी नहीं आती, कभी आज तो मैं सही बताऊँ लिटरली मैं देर से सो के उठाऊँ, और देर से सो के उठाऊँ इसका भी अलग ही मज़ा आया, मज़ा आया। मतलब कभी-कभी देर से सोना भी चाहिए। अब तो मुझे लग रहा है मुझे रोज ही देर से सोना चाहिए, मस्त लग रहा है एकदम, मतलब बॉडी वॉडी एकदम फंटास्टिक फील कर रही है। सर आज यूपी बोर्ड का रिजल्ट आ रहा है, मैं 10 क्लास में हूँ। आ क्या 10 क्लास में तो APPOINTMENT पढ़ने आते हो, क्या बात है बेटा, तुम्हारा भविष्य बड़ा उज्जवल है। गुड मॉर्निंग। और कई दिन से APPOINTMENT लाइव नहीं हो रहा था तो मैंने कहा आज लाइव ले लेते हैं, आज आप लोगों से बात करते हैं। शाम को एक सेशन लेके आएंगे अग्निपथ के ऊपर, तो उसके ऊपर भी चर्चा करेंगे और उसके बारे में भी बातचीत करेंगे। उम्मीद करते हैं कि सब बढ़िया है, क्लास को शुरू किया जाए। आज के APPOINTMENT हैं 18 जून के APPOINTMENT, यानी कि आज के इंपॉर्टेंट APPOINTMENT आप सभी के सामने हाजिर हैं। लेकिन रीजनिंग बाय RAHUL MISHRA के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, इसको ज्वाइन रखें या फिर आप DCA ऐप डाउनलोड कर लें। DCA ऐप डाउनलोड कर लेंगे तो वहां पर आपको APPOINTMENT की pdf जो है वो उपलब्ध हो जाएगी। लेकिन मेरी सभी, अब कुछ लोग होते हैं सर मेरे फोन में ऐप में ऐप की जगह नहीं है, तो आप टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन रखें, वहां पर आपको क्लासेस की इंफॉर्मेशन वगैरह मिलती रहेगी। Good evening, good morning, good morning, evening कहां से कह रहा हूं। और रीजनिंग के लिए एक बहुत ही शानदार बैच जो है वो चल रहा है। आज मैं उसमें सिलॉग शुरू करने वाला हूं। अगर आपने सिलॉग नहीं पढ़ा है, पढ़ा है, कंफ्यूजन है, तो ये सिलॉग मैं यहां पर ऐसा पढ़ाऊंगा बिल्कुल डिटेल में। बिल्कुल डिटेल का मतलब यह है कि इसके बाद सिलॉग बचेगा ही नहीं। सिलॉग का एकदम एक एक कोना जो है वो मैं साफ कर दूंगा, आपके माइंड में जो भी कंफ्यूजन है वो मैं पूरी तरीके से दूर कर दूंगा। सिलॉग ही इतना अच्छा आप पढ़ लोगे कि आपको लगेगा कि ये 300 रुपए कुछ नहीं है। देखो पैसे की कोई कीमत नहीं होती, पैसा आप दो उससे ज्यादा की सर्विस आपको मिल जाए तो आप खुश रहोगे। तो बेसिकली आप सभी को संपूर्ण रीजनिंग बैच ज्वाइन कर लेना चाहिए। ध्यान रखिएगा ये 4.0 है, ये आपको उपलब्ध है DCA ऐप पर। ऐप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है, आप उसे जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं। <clears throat> ठीक है, गुड मॉर्निंग। <clears throat> थोड़ा सा तबीयत भी गड़बड़ है। और अब बारी है आज के <clears throat> हेडलाइंस की 17 जून को मनाया गया विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस। बाइडेन ने भारतीय अमेरिकी राधा आयंगर को पेंटागन के शीर्ष पद पर नामित किया है। कल मैंने आपको यह बता भी दिया था। नई दिल्ली में भारत और जापान ने पहली वित्त वार्ता आयोजित की। मेजर ध्यानचंद स्टेडियम में पहली बार साई स्क्वैश कोर्ट का उद्घाटन हुआ। जीएसईआर 2022 में अफोर्डेबल टैलेंट में केरल आया एशिया में प्रथम स्थान पर। हिमाचल प्रदेश में अंतर्राष्ट्रीय साहित्यिक उत्सव उन्मेष का शुभारंभ हुआ। जून 2022 को चांदीपुर से पृथ्वी टू मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया। राष्ट्रमंडल खेल 2022 नीरज चोपड़ा सैंतीस सदस्यीय एथलेटिक्स टीम का नेतृत्व करेंगे। चीन ने ब्रिक्स देशों के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों को बारहवीं बैठक की अध्यक्षता की। और अग्निपथ योजना के लिए इस साल की ऊपरी आयु सीमा 21 साल से बढ़ाकर 23 साल की गई है। आयरलैंड के पूर्व कप्तान विलियम पोर्टरफील्ड ने संन्यास की घोषणा कर दी। पद्म पुरस्कार विजेता और प्रसिद्ध भाषाविद प्रोफेसर गोपीचंद नारंग का हाल ही में निधन हो गया। झोपड़े में रहना सही है, मगर महल के लिए मेहनत ना करना गलत है ना। ये लाइन क्या सिखाती है? ये लाइन बहुत ही एक साफ संदेश देती है। कुछ लोग ऐसे होते हैं ना, मेरे हिसाब से जो लोग ऐसे कहते हैं यार जो है उसी में ठीक है, जैसा है वैसा ही चलने देते हैं, क्या करेंगे यार, ये होगा तो वो हो जाएगा। मुझे ऐसा लगता है कि ऐसे बातें वो लोग करते हैं जो या तो अपने जीवन से थक चुके होते हैं या फिर उन्हें अपने जीवन में कुछ पाने की तमन्ना नहीं होती। लेकिन अगर आप जवान हैं, जिंदा हैं, तो जिंदा नजर आना जरूरी है। इसका मतलब यह है कि अगर आप मेहनत कर सकते हैं, आपके पास टाइम है, आप कैपेबल हैं, आपके पास कैपेसिटी है, तो उतने में ही क्यों रहो? क्या अगर, क्या बुराई है कि आप अपने जीवन स्तर को ऊपर उठा लें? क्या बुराई है कि आप और अच्छा ना करें? क्या बुराई है कि आप एक गवर्नमेंट जॉब के साथ साथ एक्स्ट्रा मेहनत ना करें? कोई बुराई है क्या इसमें? कोई बुराई नहीं। मैं तो चाहता हूं कि आप सभी लोग अपने उच्चतम स्थान को प्राप्त करें। ये समय है, परिस्थितियां हैं कि आप छोटी-छोटी नौकरियों के लिए तैयारी कर रहे हैं, लेकिन अगर आप में से किसी के अंदर आईएएस बनने की क्षमता है तो उसे आईएएस बनना चाहिए। ना बन पाए तो कम से कम कोशिश तो करना चाहिए, क्योंकि जब आप कोशिश करते हैं तब आप वो पाते हैं जो आप बिना कोशिश किए कभी नहीं पा सकते। एपीजे अब्दुल कलाम की लाइन हमेशा मैं याद रखता हूं, वो कहते हैं कि इंतजार करने वालों को सिर्फ उतना मिलता है जितना मेहनत करने वाले छोड़ देते हैं। तो क्या किसी की जूठन पे जीना है, यानी कि जो छोड़ देंगे वो हमें करना है? नहीं। तो अगर आपकी सरकारी नौकरी लग भी जाए तो सिर्फ वहीं तक सीमित ना रहें, अपने आप को सर्वोत्तम तक लेके जाएं। सर्वोत्तम मतलब उस ऊंचाई तक लेके जाएं जहां तक आप जा सकते हैं। मेरी बात को याद रखिएगा। और फिलहाल कहते हैं कि केवल चाहत ही नहीं, केवल इश्क जो है, ऐसा नहीं है कि केवल चाहत जो है वो इश्क में हो। कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जिनसे मिले बिना भी दिल को चैन नहीं आता। तो मेरा और आपका रिश्ता कुछ ऐसा ही है। दो तीन दिन से मैं करंट अफेयर जो है वो लाइव नहीं ले रहा था, रिकॉर्डेड ले रहा था, तो मुझे बड़ा अजीब सा फील हो रहा था। फिर मैंने कहा यार आज लाइव ले लेते हैं, आज मेरे पास टाइम है, आज लाइव ले लेते हैं। कुछ दिन मजबूरियाँ रहेंगी तो हम लोग अभी करंट अफेयर रिकॉर्डेड फॉर्म में ही रहेंगे, लेकिन फिलहाल फिर हम आपको सामने आ जाएंगे। मुझे नहीं लगता कि उसमें आपको समय में कोई बर्बादी होती है। चलिए फिलहाल बात करते हैं, टीओडी बंद हो, बिल्कुल बंद हो जाएगा यार, ये अच्छी चीज नहीं है। आज शाम को इसके ऊपर एक मैं सेशन लेकर आने वाला हूं, पूरा डिटेल में हम लोग बात करेंगे कि सरकार ने ये क्यों किया, सरकार को क्या करना चाहिए था, क्या हो सकता है, लोग क्या कर रहे हैं, उन सब बारे में बात करेंगे। लेकिन कर लेते हैं प्रीवियस डे रिवीजन, यानी कि कल हमने क्या पढ़ा था। कल हमने पढ़ा था अंतर्राष्ट्रीय पारिवारिक प्रेषण दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय पारिवारिक प्रेषण दिवस जो है ये प्रतिवर्ष 16 जून को मनाया जाता है। जून 2022 में किन चार राष्ट्रों ने मिलकर एक नया I T U to नाम का समूह बनाया है? तो है ये इंडिया, इजराइल, यूएई और यूएस। वर्ष 2022 के लिए वार्षिक विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक में भारत की रैंकिंग कितनी आई है? भारत पिछले साल तिरालीसवें नंबर पर था, इस बार उसकी इकोनॉमी जो है वो थोड़ा सा ग्रोथ कर गई है और 37 नंबर पर आ गए हैं। ठीक है, नीरज चोपड़ा ने पावो नुर्मी गेम्स इन फिनलैंड में कितने मीटर का नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है? तो उन्होंने नवासी दशमलव तीस मीटर भाला फेंका है। भारत के किस हवाई अड्डे को वर्टिकल एक्सिस विंड टरबाइन और पीवी हाइब्रिड सोलर मिल लॉन्च किया है? तो वह छत्रपति शिवाजी महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट मुंबई। महिला वर्ग में मनप्रीत कौर और पुरुष वर्ग में विश्व पैरा पावर लिफ्टिंग में एशिया ओशिनिया ओपन चैंपियनशिप में कांस्य पदक किसने जीता है? परमजीत कुमार ने पुरुषों की कैटेगरी में यह कांस्य पदक जीता है, जबकि महिलाओं की कैटेगरी में मनप्रीत कौर ने यह पदक जीता है। प्रसंस्कृत स्टील स्लैग सड़क बनाने वाला देश का पहला शहर कौन सा बन गया है? पहला राज्य गुजरात हो जाएगा, पहला शहर आपका हो जाएगा सूरत। पहला शहर क्या हो जाएगा? सूरत। किस देश ने कृषि प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण में आठ दिवसीय आम उत्सव का आयोजन किया गया? तो यह है बहरीन। बहरीन में इसका आयोजन किया गया है। जून 2022 में कर्नाटक के नए लोकायुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो जून 2022 में कर्नाटक के नए लोकायुक्त के रूप में नियुक्त किए गए हैं, कहां गए? B S Patil. B S Patil. America के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने अपने वैज्ञानिक सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया है? वो है आरती प्रभाकर। आरती प्रभाकर को जो बाइडेन जी ने अपने वैज्ञानिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया है। वेरी वेरी गुड, इसका मतलब सबने करंट अफेयर्स पढ़ा था। तो अब बारी है आज के करंट अफेयर्स की। तो रहिए ना बेखबर, मिलेगी हर एक खबर मेरे साथ सुबह पांच। तो सुबह पांच बजे आप हाजिर होना है और करंट अफेयर्स पढ़ना है। देखो आज मेरी हालत कैसी लग रही है, एकदम मतलब ऐसा लग रहा है ना उज-, उजड़ के आया हूं। बिल्कुल मैं बता रहा हूँ, सो के उठ के आया हूं मैं। आज मैं पहली बार ऐसा हुआ है कि मैं सो के उठ के आया हूं, सीधे खड़ा हो गया हूं तुम्हारे सामने करंट अफेयर्स लेने के लिए। यानी आज मैं पहला काम यही कर रहा हूं कि करंट अफेयर्स ही ले रहा हूं। कभी कभी सोने में मजा आती है ना, खूब सो आराम से एंजॉय करो। मौसम भी बढ़िया है, बड़े दिन बाद ठंडा मौसम मिलेगा ना, आज चपक के सो ही लो।
चलिए आगे बढ़ते हैं। विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस हर साल कब मनाया जाता है? क्या क्या याद करना पड़ता है? मरुस्थलीकरण दिवस कब मनाते हैं? मरुस्थलीकरण का मतलब क्या है? मरुस्थलीकरण को आपको हल्के में नहीं लेना। क्यों? क्योंकि आज की डेट में सबसे ज्यादा बढ़ती हुई समस्या जो है वो डिजर्टिफिकेशन। डिजर्टिफिकेशन का मतलब ये हुआ कि लगातार पेड़ों की कमी की वजह से बारिश कम हो रही है, बारिश कम होने की वजह से जो जमीन है वो आपकी मरुस्थल में बदलती चली जा रही है। तो ऐसा ना हो कि हम सिर्फ मरुस्थल में ही रह के रह जाए। तो इस वजह से हर साल विश्व मरुस्थली दिवस मनाया जाता है, ताकि आपको बताया जाए कि पेड़ों का महत्व क्या है। और ये हर साल कब मनाते हैं? 17 जून को हर साल मनाया जाता है। विश्व मरुस्थलीकरण दिवस जो है ये आपका प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? 17 जून को। 17 जून को मरुस्थलीकरण और सूखे से निपटने के लिए विश्व दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसका उद्देश्य मरुस्थलीकरण और सूखे के बारे में जागरूकता बढ़ाना, मरुस्थलीकरण को रोकने और सूखे से उबरने के तरीकों पर प्रकाश डालना। सूखा बड़े पैमाने पर फसल की उत्पादकता कमी, जंगल की आग और इन सब की वजह से होता है। फिलहाल इस बार जो इसकी थीम है वो है एक साथ सूखे से निपटना। इस बार इसकी थीम क्या है? Rising up from drought together, यानी कि सूखे से एक साथ निपटना। पिछली बार इसकी जो थीम थी वो थी restoration land recovery, we build back better with land. पिछली बार इसकी थीम क्या थी? 2021 की जरूर याद रखिएगा, क्योंकि हो सकता है कि अभी आने वाले पेपर में 2022 की ना पूछे, 2021 की थीम पूछ ले। और ये डे पूछा जाता है, restoration recovery, restoration recovery, restoration recovery of land, restoration land recovery, sorry restoration land recovery, we build a better, we build, we build back better with land, we build, we build better back with land. ये जो थी इसकी 2021 की थीम थी। और 2022 की थीम क्या रही है? 2022 की थीम क्या रही है? अभी अभी बताई, 2022 की थीम रही है कि एक साथ सूखे से निपटना, मिलकर क्या करेंगे? सूखे से निपटेंगे। तो rising up from drought together, rising up from drought together, ठीक है। हाँ, 19 जून को फादर डे मनाया जाएगा भाई, है ना, कल वो है पहला रविवार है तो मनाया जाएगा। अच्छा मुझे बताओगे कि विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? तो याद रखिएगा विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल जो है वो है अंटार्कटिक। अंटार्कटिक बर्फ का हुआ तो क्या हुआ, मरुस्थल तो है, यहाँ आदमी नहीं ना पत्ता, आदमी ना आदमी की जात, अंटार्कटिक डेजर्ट। और फिर उसके बाद है आर्कटिक डेजर्ट, और फिर है आपका सहारा डेजर्ट, फिर आपका कौन सा है? सहारा डेजर्ट। अरे वाह, एक यूपीएससी का क्वेश्चन याद आ गया मुझे, बताओगे? नहीं बताओगे? अरे बता दो। सहारा डेजर्ट में कुल कितने देश हैं? यानी कितने, सहारा मरुस्थल जो है वो कुल कितने देशों में फैला हुआ है? पता तो होगा कि सहारा मरुस्थल जो है विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है जो रे, रेत से बना हुआ है। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल एरिया वाइज देखा जाए तो अंटार्कटिक है, फिर आर्कटिक है, फिर उसका आपका सहारा मरुस्थल है। सहारा मरुस्थल कहां पर है, कितने, कौन से कॉन्टिनेंट में है, पहले तो ये बताओ। सहारा मरुस्थल जो है ये आपका आज थोड़ा हल्का महसूस हो रहा है एग्ज़ाम के बाद, बोझ उतर गया। चलो अब पढ़ाई करोगे आगे बढ़िया टनाटन करके। अक्के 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 सहारा थर्ड पर है भैया मेरे। मरुस्थल, अगर रेगिस्तान के मरुस्थल की बात करोगे जिसमें रेत होती है तो सहारा। सहारा किस कॉन्टिनेंट में कोई बताएगा? सहारा जो है भैया ये अफ्रीका में है। और यूपीएससी का प्रश्न है, यानी कि उत्तर यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन का प्रश्न है, सिविल सर्विसेज का प्रश्न है कि सहारा में कुल कितने देश आते हैं? सहारा में कुल कितने देश आते हैं? ठीक है, बताइए। बचपन से पढ़ रहे होगे सहारा मरुस्थल, सहारा मरुस्थल, सहारा मरुस्थल, लेकिन सहारा मरुस्थल कितने देशों में फैला हुआ है? याद रखिएगा ये दस देशों में फैला हुआ है। कितने देशों में फैला हुआ है? ये दस। ये अफ्रीका का ऊपरी पार्ट जो है ये पूरा सहारा मरुस्थल है, जो आप देख रहे हो ग्रे कलर से। ये जो ग्रे कलर से देख रहे हो ये पूरा का पूरा है। और ये दस देश कौन से? नाम याद रखना, Algeria, Chad, Egypt, Libya, Mali, Mauritania, Morocco, Niger, Sudan और ट्यूनिशिया। ये दस देश जो हैं यहाँ पे सहारा मरुस्थल फैला हुआ है। भाई साहब इतना कर्रा क्वेश्चन है कि बड़े बड़े जो भी इतिहास के जानकार होंगे वो नहीं बता पाएँगे, वो भूल जाएँगे, भूगोल के जानकार होंगे वो ना बता पाएँगे, वो भूल जाएँगे। लेकिन यूपीएससी का प्रश्न है और इसीलिए आपका जो करंट अफेयर्स है वो आपके एग्जाम में ज्यादा फंसता है। क्यों? क्योंकि मैं पेपर को देखता हूं कि पेपर में क्या पूछा गया है। आज से दस साल पुराने पेपर मैंने स्टडी कर लिया, क्या करंट में पूछता रहा है, उसको लेकर के मैं करंट में डाल रहा हूं। बाकी दुनिया भर में तो करंट में इतना कुछ करंट हो रहा है कि अगर मैं वो सारा पढ़ाने लगूंगा तो तुम दिन भर करंट ही खाते रहोगे और झूलते रहोगे ऐसे ऐसे करके, अरे भगवान कितना याद करे। तो जो दस बारह न्यूज पढ़ाता हूं वो पढ़ लो, विश्वास के साथ पढ़ो, जय महाकाल का नाम लो, सरस्वती मैया की जय बोलो, पढ़ते रहो चुपचाप, बस। आगे आते हैं। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने किस भारतीय अमेरिकी को पेंटागन, पेंटागन जानते हो? पेंटागन वो जगह है जो फेल हो गई थी और वहाँ पे ओसामा बिन लादेन ने वहाँ पे जहाज़ गिरवा दिए थे, याद है? तो पेंटागन जो है ये राष्ट्रीय सुरक्षा अमेरिका का सुरक्षा परिषद एक तरह से, और इसमें उप अपर सचिव, उप अवर सचिव के रूप में नियुक्त की गई है भारतीय मूल की राधा अयंगर प्लम। इनके नाम के आगे प्लम्बर लग जाता तो ठीक था, वैसे राधा अयंगर प्लम जो है यहाँ पर नियुक्त की गई है। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने भारतीय अमेरिकी राधा अयंगर प्लम को पेंटागन के एक शीर्ष पद के लिए नामित किया है। प्लम अभी रक्षा उपमंत्री की चीफ ऑफ स्टाफ के रूप में सेवाएँ दे रही हैं। प्लम्ब को बुधवार को defence for exhibition and statement के उप अपर सचिव के पद पर नामित किया गया है। ये बड़ा पद है, ये टेक्नोलॉजी से जुड़ी हुई चीजें यहाँ पर पेंटागन के अंदर देखेंगी। तो इसके अलावा जो बाइडेन जब से आए हैं तब से कई भारतीय मूल के यहाँ पर अपॉइंट हो चुके हैं। आइए उनके नाम एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले तो कमला हैरिस, ये वाइस प्रेसिडेंट है। नीरा टंडन, ये director of White House office management and budget, और वर्तमान समय में ये स्टाफ सेक्रेटरी है। ये वर्तमान समय में क्या है? चीफ ऑफ स्टाफ सेक्रेटरी है। कहां पर? वॉशिंगटन में। और डॉक्टर विवेक मूर्ति, इनको यूएस सर्जन जनरल बनाया गया है। वनीता गुप्ता को एसोसिएट अटॉर्नी जनरल बनाया गया था। ऊर्जा जेया को अंडर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट और for civil security and democracy human right, मानवाधिकार का आयोग का अध्यक्ष आप मान सकते हैं अपनी भाषा में, ठीक है। विनय रेड्डी जो है इनको स्पीच राइटिंग, यानी अब बोर्ड जो, जो बाइडन जो भी बोलेंगे उसकी राइटिंग कौन करेंगे? विनय रेड्डी करेंगे।
इसके अलावा भारत राममूर्ति, ये डिप्टी डायरेक्टर बने थे National Economic Council for Financial Reform and Consumer Protection में। गौतम राघवन बने थे डिप्टी डायरेक्टर, कहां पे? प्रेसिडेंशियल पर्सन। माला अडिगा का याद रखिएगा, ये पॉलिसी डायरेक्टर बनी थी फर्स्ट लेडी, यानी कि जिल बाइडेन, जो बाइडेन की जो पत्नी है उनको फर्स्ट लेडी बोला जाएगा, उनकी ये क्या बनी थी? पॉलिसी डायरेक्टर, मतलब कैसी दिखेंगी, क्या बोलेंगी, कहां दिखेंगी, कहां नहीं दिखेंगी, वो सारा का सारा काम इनके द्वारा हो रहा था। गरिमा वर्मा ये डिजिटल डायरेक्टर बनी थी first lady of Jill Biden की। तरुण छाबड़ा का नाम याद रखना, तरुण छाबड़ा इंपॉर्टेंट है। तरुण छाबड़ा जो है ये टेक्नोलॉजी और नेशनल सिक्योरिटी के सीनियर डायरेक्टर बने थे, यानी कि राष्ट्रीय सुरक्षा जो है वो इनके हाथों में रही। सुमोना गुहा ये senior director of South Asia National Security Council बनी थी। नहीं याद रखोगे कोई बात नहीं, छोड़ देना। शांति कलथिल को भी छोड़ सकते हो, वैसे मैं बता दे रहा हूं, coordinator for democracy and human right. Sonia Agarwal senior adviser for climate policy and innovation. Tarun Chhabra का नाम इस स्लाइड में जरूर याद रखिएगा, बाकी आप किसी को भी भूल जाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं। सबरीना सिंह याद रखिएगा, deputy press secretary to the vice president, यानी प्रेस सेक्रेटरी, प्रेस सचिव जो है वो सबरीना सिंह बनी है। आयशा शाह जो है ये partnership manager White House for digital strategy. Samira Faizal ये deputy director National Economic Council of the White House. Vedant Patel assistant press secretary, Vedant Patel assistant press secretary. Vidhu Sharma testing adviser for White House COVID 19 response time. Neha Gupta associate counsel of the office of White House counsel. Reema Shah जो है deputy associate counsel at the office of White House counsel and Rohit Chopra director of the Consumer Financial Protection Bureau. अब तुम कहोगे सर ये क्या पढ़ा दिया, कुछ पल्ले ही नहीं पड़ा। नहीं पढ़ना है, कोई जरूरत नहीं है। क्या याद करना है वो याद रखो। पहला याद रखो नीरा टंडन, दूसरा याद रखो विवेक मूर्ति, तीसरा याद रखो वनीता गुप्ता, ठीक है, चौथा याद रखो विनय रेड्डी। चार याद करने हैं। फिर उसके बाद कौन सा याद करना है? तरुण छाबड़ा याद करना है, ठीक। बाकी आगे बढ़ जाओ अब, क्योंकि अगर पूरा बताओ नहीं ना तो तुम में से कुछ लोग जो है वो क्रिटिसाइज भी करते हैं, बताया नहीं वो छोड़ दिया, इन्होंने तो वो पढ़ाया ही नहीं, जबकि जो इंपॉर्टेंट है वही पढ़ना होता है। ऐसे तुम पढ़ते पढ़ते पागल होना है तो बात ही अलग है, इतने तो पागल खाने भी नहीं है। 16 जून 2022 को कहां पर भारत और जापान ने पहली भारत जापान वित्त वार्ता का आयोजन किया? तो ये नई दिल्ली में इस तरह की वार्ता का आयोजन हुआ है। इसके बाद ये वार्ता का आयोजन कहां पर होगा? टोक्यो में होगा। इस वार्ता में क्या हुआ? इस वार्ता में यही हुआ कि जापान और भारत किस तरीके से अपने व्यापार को आगे बढ़ा सकते हैं, कौन कौन सी चीजों में हम लोग भाग ले सकते हैं, कौन कौन सी चीजों में हम लोग मिल करके काम कर सकते हैं। वार्ता में तो यही होगा। अब ऐसा थोड़ी ना पूछेंगे तुम्हारे कितना लड़का हमारे कितना लड़का, तो ये लड़का वड़का वाली बात ना हुई है यहाँ पर, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ बातचीत हुई है। तो भारत और जापान ने 16 जून 2022 को नई दिल्ली में पहली भारत जापान वित्त वार्ता की आयोजित किया। अब ध्यान सुनो, प्रश्न ये पूछेगा कि भारत जापान की वित्त वार्ता हुई, वो का, वो कहां पर हुई? वो नई दिल्ली में हुई। डायरेक्ट पूछेगा। पहली, इसका आयोजन मैक्रो इकोनॉमिक स्थिति, वित्तीय प्रणाली और वित्तीय डिजिटलाइजेशन पर दोनों देशों के विचारों के आदान प्रदान के लिए किया गया। बात वही है। वित्त मंत्रालय में सचिव अजय सेठ और जापान में उनके समकक्ष मसातो कांडा, अजय सेठ और मजातो कांडा के बीच में ये आयोजन हुआ। अगला आयोजन ये कहां पर होगा? अगला आयोजन आपका टोक्यो में होगा। अब हम लोग क्योंकि भारत और जापान की बात कर रहे हैं, क्योंकि जापान को अभी हाल ही में भारत ने पछाड़ा है आपकी स्थिति में, मतलब किस स्थिति में, एशिया में अपनी जीडीपी के तम में पछाड़ा है। यहां पर मैं कुछ आंकड़े आपको बताने जा रहा हूं, उन आंकड़ों को बहुत ध्यान से सुनना, उन आंकड़ों को बहुत ध्यान से सुनना। अभी हाल ही में आपको याद आया होगा कि अंगटाड ने बताया था कि भारत जो है वो पूरे विश्व में, किसने बताया था? अंगटाड। अंगटाड का मुख्यालय कहां पर है? जेनेवा, स्विट्जरलैंड। अंगटाड का मुख्यालय कहां पर है? जेनेवा, स्विट्जरलैंड। बार बार इसलिए बताता हूं ताकि आप याद रखें, कुछ बातें मेरी कान में घुस जाएंगी तो वो दिमाग में चली जाएंगी और पश्चिम मस्तिष्क में बनी रहेंगी। तो अंगटाड का मुख्यालय कहां पर? जेनेवा, स्विट्जरलैंड में है। इसकी हेड कौन है? इसकी हेड है रेबेका ग्रीनस्पैन। और इतनी देर तक मैं इसीलिए रुका हुआ हूं कि अंकटाड ने अभी क्या बताया था भारत के बारे में। अंकटाड ने बताया था कि भारत जो है वो इस वर्ष एफडीआई यानी कि प्रत्यक्ष विदेशी निवेश प्राप्त करने के मामले में कौन से नंबर पे रहा है? सेवेंथ प्लेस पे रहा है। कौन से नंबर पे रहा है? सातवें स्थान पर रहा है भारत। पहले नंबर पे कौन है? यूएसए। अगर हम बात करें वर्तमान समय में, ये डायरेक्ट प्रश्न पूछा जा सकता है यूपी लेखपाल में किसी भी परीक्षा में कि इस साल भारत की जो जीडीपी रही है वो कितने लाख करोड़ रुपए की रही है। जो भारत की जीडीपी रही है वो 2020-21 के लिए, क्योंकि 21-22 के लिए अभी आई नहीं है, 2020-21 के लिए कितनी रही भारत का जीडीपी यानी कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो रहा है वो एक सौ पैंतीस दशमलव अट्ठावन लाख करोड़ का रहा है। वो कितना रहा है? एक सौ पैंतीस दशमलव अट्ठावन लाख। डायरेक्ट डेटा पूछा जाता है, डायरेक्ट डेटा पूछा जाता है, तो मैं पता है कि जो मैं बोलता हूं कि पूछा जाता है वही पूछा जाता है। एसडीजी के बारे में बोलता था, पूछा गया कि नहीं पूछा गया? पूछा गया। दो, दो, दो हजार बीस इक्कीस में कितनी रही है? एक सौ पैंतीस दशमलव अट्ठावन लाख करोड़ रुपया। मैं पागल नहीं हूं जो बार बार बता रहा हूं, और जो मुझे पागल समझ रहा है वो दुनिया का सबसे बड़ा पागल है। पढ़ ले भाई, यही आना है पेपर में। भारत की जीडीपी 2020-21 में कितनी रही है? एक सौ पैंतीस दशमलव अट्ठावन लाख करोड़ रुपए रही है। इसके अलावा पिछली वाली भी याद रखिए, 2019-20 के दौरान जब कोरोना काल चल रहा था तब भारत का जीडीपी कितना था? तब भारत का जीडीपी था एक सौ पैंतालीस दशमलव छियालीस सोलह करोड़, एक सौ पैंतालीस दशमलव सोलह करोड़, एक सौ पैंतालीस दशमलव सोलह करोड़ लाख करोड़। तो अब मामला यह है कि सर क्या पिछली बार की तुलना में कम हुई है? बिल्कुल कम हुई है। 6.6% का संकुचन आया था। कितना संकुचन आया था? 6.6% का संकुचन आया था। और अभी हाल ही में आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने भारत की जीडीपी की फॉरकास्टिंग की है। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने आपका 2022 के लिए जो भारत की जीडीपी बताई है वो कितनी बताई है? 8.2%। किसके लिए बताई है? 2022 के लिए। पिछली बार पहले ये आंकड़ा उन्होंने 9% रखा था, पहले ये आंकड़ा उन्होंने कितना रखा था? 9% रखा था। अब कितना बता दिया है? 8.2% बता दिया है। इसके अलावा मूडी ने भी जारी की है, अभी हाल ही में जून में जारी की है मूडी ने। मूडी ने जारी की है, मूडी ने बताया कि 8.8 प्रतिशत रहेगी भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट। भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितनी रहेगी? 8.8 प्रतिशत। कब के लिए? 2022 के लिए। पहले इन्होंने कितना बताया था? 9.1 प्रतिशत बनाया था। लेकिन भारत सरकार इन आंकड़ों पर विश्वास नहीं रखती है। भारत सरकार किस आंकड़े पर विश्वास रखती है? एसबीआई के आंकड़ों पर विश्वास रखती है। स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया ने अभी हाल ही में बताया कि जो भारत की जीडीपी है वो 8.7 प्रतिशत की दर से बढ़ेगी। किस दर से बढ़ेगी? 8.7 प्रतिशत के दर से बढ़ेगी। ये तीन आंकड़े याद रखिएगा। एक प्रश्न अभी हाल ही में पूछा गया था कि भारत कब जापान को पछाड़ देगा? तो भारत तो पहले ही ऑलरेडी जापान को पछाड़ दिया है, लेकिन अभी भारत जो है वो 2031 तक तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। एशिया इस विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था कब बन जाएगा? 2031 तक। अभी भारत का रैंकिंग कितना चल रहा है? अभी भारत सातवें नंबर पर चल रहा है अर्थव्यवस्था के मामले में। पहले नंबर पे कौन चल रहा है? यूएस। दूसरे नंबर पे कौन चल रहा है? चाइना। तीसरे नंबर पे कौन चल रहा है? जापान। यानी कि 2031 तक भारत जापान को पछाड़ कर विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा 2031 तक। कब तक बन जाएगा? 2031 तक। आ गई बात समझ में? ठीक, ये ग्रोथ रेट बताई है मैंने, ये क्या बनाई है? ग्रोथ रेट बनाई है। ठीक है, एक और प्रश्न पूछा जा सकता है, पर कैपिटा इनकम कितनी चल रही है इस साल? पर कैपिटा इनकम, ये इकोनॉमिक्स से जुड़े हुए प्रश्न है, बैंकिंग वाले थोड़ा खासकर ध्यान रखेंगे, वैसे ये सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। पर कैपिटा इनकम यानी कि वर्तमान समय में भारत में प्रति व्यक्ति आय जो है वो इक्यानवे हजार चार सौ इक्यासी रुपए पर ईयर चल रही है। कितनी चल रही है? इक्यानवे हजार चार सौ इक्यासी रुपया पर ईयर चल रही है। इक्यानवे हजार चार सौ इक्यासी रुपया पर ईयर चल रही है। ये है 2021-22 के लिए, ये है 2021 और 22 के लिए। पिछली बार यानी कि पिछले साल 2020-21 के लिए ये जो थी ये चौरानवे हजार दो सौ सत्तर रुपए थी, यानी कि पर कैपिटा इनकम में भी कमी आई है। दो हजार चौरानवे हजार दो सौ सत्तर रुपए थी दो हजार इक्कीस नहीं दो हजार बीस इक्कीस के लिए। इस डेटा को नोट कर लेना, ये ढूँढने पे नहीं मिलते हैं। पर कैपिटा इनकम प्रति व्यक्ति आय जो है वर्तमान समय में इतनी चल रही है। ये ऐसे प्रश्न हैं जो आपको कहीं पर भी नजर आ जाएँगे, कभी भी नजर आ जाएँगे, तो दुआएँ दोगे मुझे। ठीक है, आ गया भाई, हाँ चलो अब आगे बढ़ते हैं। अच्छा एक चीज और कर लेना, जीडीपी, जीएनपी ये सब क्या होती हैं, ये अपने इकोनॉमिक्स वाले सर से पढ़ लीजिएगा, वो आपको बता देंगे कि ये सब क्या होता है, इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, डॉक्टर जयशंकर और अनुराग ठाकुर ने अभी हाल ही में कहां पर मेजर ध्यानचंद स्टेडियम में साई स्क्वैश कोर्ट का उद्घाटन किया है। साई स्क्वैश कोर्ट का उद्घाटन मेजर ध्यानचंद स्टेडियम में किया है। अब ये मेजर ध्यानचंद स्टेडियम है कहां? तो मेजर ध्यानचंद स्टेडियम जो है इसमें नई दिल्ली के मेजर ध्यानचंद स्टेडियम में स्क्वैश कोर्ट का उद्घाटन किया। स्क्वैश कैसा खेल होता है? इसमें बैडमिंटन वाला रैकेट लेते हैं, दीवार में मारते हैं, बॉल बॉल दीवार से वापस आती है, फिर मारते हैं, तो इसमें पॉइंट वाइंट मिलते हैं। तो ये भारतीय खेल प्राधिकरण द्वारा देश के किसी भी केंद्र में खोले गए पहला स्क्वैश कोर्ट है, यानी अभी तक कहीं पर भी स्क्वैश कोर्ट नहीं खोला गया था। परियोजना की आधारशिला पूर्व खेल, खेल मंत्री किरण रिजिजू ने दिसंबर 2020 में रखी थी। प्रश्न बन सकते हैं, साई, साई का मुख्यालय कहां पर है? साई का मुख्यालय जो है ये न्यू दिल्ली में है। वर्तमान समय में स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन कौन है? तो वर्तमान समय में स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन है संदीप प्रधान। वर्तमान समय में स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन कौन है? संदीप प्रधान। वर्तमान समय में स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन कौन है? संदीप प्रधान। संदीप प्रधान का नाम याद रखिएगा अच्छे तरीके से। साई की स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में की गई थी। चलो एक प्रश्न मैं तुमसे पूछता हूं, कोई एक खिलाड़ी बता दो, भारतीय प्लेयर जो स्क्वैश खेलता हो, जिसका नाम आपको याद हो। एक खिलाड़ी पूछा जाता है ना, ये खिलाड़ी किससे संबंधित है, तो कोई एक खिलाड़ी का नाम बता दो। खिलाड़ियों के नाम बताता हूं मैं आपको। सौरव घोषाल, सौरव घोषाल जो है ये स्क्वैश प्लेयर है, नाम सुना होगा, प्रतियोगिताएं जीतते रहते हैं। दीपिका पल्लिकल, दीपिका पल्लिकल ये किससे संबंधित है? स्क्वैश से संबंधित है। दीपिका पल्लिकल, दीपिका सौरव घोषाल, दीपिका पल्लिकल, जोसना चिनप्पा, जोसना चिनप्पा नाम सुना है? सुना होगा, अब याद आ रहा होगा, हाँ यार जोसना चिनप्पा। तो ये तीनों खिलाड़ी किससे संबंधित हैं? ये आपके स्क्वैश से संबंधित है। जोसना चिनप्पा ये किससे संबंधित है? स्नैप से संबंधित है। ठीक है, हाँ आइए बढ़ते हैं आगे। ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रिपोर्ट के मुताबिक अफोर्डेबल टैलेंट में किस राज्य को एशिया में प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो केरला को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है, जबकि पूरे विश्व में इसका स्थान शायद पांचवा है। तो ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रिपोर्ट के मुताबिक 2022 में अफोर्डेबल टैलेंट में केरल को एशिया में पहले स्थान पर रखा गया है और इसे जीएसईआर विश्व रैंकिंग में चौथा स्थान मिला, चौथा, पिछली बार पांचवा था। तो वैश्विक रैंक, ग्लोबल रैंकिंग में केरल कौन से नंबर पे? चौथे नंबर पे है। रिपोर्ट के नीति सलाहकार और अनुसंधान संगठन स्टार्टअप जीनोम और ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप नेटवर्क द्वारा नियुक्त की गई है। इस लाइन का कोई मतलब नहीं है, कभी नहीं पूछा जाएगा। 2020 में प्रकाशित पहले जीएसईआर में केरल को एशिया में पांचवां स्थान मिला था और दुनिया में बीसवां स्थान मिला था, लेकिन इस बार केरल ने कुछ बढ़िया काम किए कि स्टार्टअप को बढ़िया इकोसिस्टम प्रोवाइड किया और स्टार्टअप को इकोसिस्टम प्रोवाइड करने के मामले में ये कौन से नंबर पे आ गए? पहले स्थान पर आ गए। अब बात करते हैं केरला की। केरला के बारे में कुछ बातें बताता हूं आपको। इस बार का जो संतोष ट्रॉफी हुआ वो किसने जीता? इसमें शायद नहीं लिखा हुआ है, लेकिन लिख लिख देते हैं। संतोष ट्रॉफी जो हुआ वो किसने जीता है? वो इस बार केरल ने जीता। मेजबान केरल ने, मतलब ये प्रतियोगिता केरल में ही आयोजित हुई थी। किसको हराया था? वेस्ट बंगाल को हराया था। संतोष ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? फुटबॉल से संबंध है। तो संतोष ट्रॉफी जो इस बार जीता है वो किसने जीता है? केरला ने जीता है। संतोष ट्रॉफी जो है वो इस बार किसने जीता है? वो आपका केरल ने जीता है। अभी हाल ही में केरल में ओलंपिक का आयोजन किया, राज्य स्तर पर ओलंपिक का आयोजन किया गया। तो स्टेट लेवल ओलंपिक का आयोजन किस राज्य में किया गया? स्टेट लेवल ओलंपिक का आयोजन जो है वो केरला में किया गया। अभी आपने एग्जाम पेपर वगैरह पढ़ते होगे तो पता चला होगा कि केरल में एक तरह का टोमेटो फ्लू फैला था, यानी कि टमाटर फ्लू फैला था। इसमें सड़े हुए टमाटरों में कुछ ऐसी चीजें हो गई थी कि ये टमाटर जो लोग खा रहे थे वो लोग बीमार पड़ रहे थे, अधिकतर बच्चे जो है वो इसका शिकार हुए थे। तो अगर पूछा जाए कि टोमेटो फ्लू अभी कहाँ फैला है, तो टोमेटो फ्लू जो है ये आपका केरला में आउटब्रेक हुआ था। इसके अलावा हम केरल की बात करें तो केरल ने पहला ओटीटी प्लेटफॉर्म लॉन्च किया। केरल ने पहला क्या लॉन्च किया है? ओटीटी प्लेटफॉर्म। उस ओटीटी प्लेटफॉर्म का नाम क्या है? सी स्पेस। यानी राज्य द्वारा पहला ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म जो है वो किसने लॉन्च किया है? केरल ने, सी स्पेस नाम से। इसमें केरल से जुड़ी हुई जो फिल्में वगैरह हैं वो आप देख सकते हैं। इसके अलावा वन ओटीटी प्लेटफॉर्म वाला तो हो ही गया। One school one IAS scheme जो है वो केरला ने शुरू की है। देश का पहला वैज्ञानिक आधारित पक्षी एटलस केरल ने शुरू किया है। देश की पहली जेंडर, देश का पहला जेंडर पार्क केरल में है। देश की पहली डिजिटल यूनिवर्सिटी केरल में है। इसके अलावा अगर हम बात करें, केरल जो है कार्बन न्यूट्रल फार्मिंग मेथड में पहले नंबर पर है। एजुकेशन इंडेक्स में केरल पहले नंबर पर है। स्टेट गवर्नमेंट ने अभी हाल ही में टैक्स पेयर कार्ड लॉन्च किया था। इसके अलावा वाटर मेट्रो जो है वो केरल में है। देश की पहली वाटर मेट्रो मेट्रो कहां पर है? कोरल केरल में है। सस्टेनेबल गोल इंडेक्स में केरल जो है वो टॉप पर है। हेल्थ इंडेक्स में केरल टॉप पर है। पढ़ाई के मामले में केरल टॉप पर है। केरल ने अभी हाल ही में ट्रांसजेंडरों से कह दिया बेटा बूढ़े हो जाओ तो भी कोई दिक्कत नहीं है, यूनिवर्सिटी में एडमिशन लो, यानी एज लिमिट जो है वो हटा दी है। ठीक है, एज लिमिट जो है वो पूरी हटा दी है। इसके अलावा और याद रखिएगा, राष्ट्रीय महिला विधायक सम्मेलन, देश का पहला राष्ट्रीय महिला विधायक सम्मेलन, देश का पहला राष्ट्रीय महिला विधायक सम्मेलन यानी कि नेशनल वीमेन एमएलए, विधायक एमएलए तो बोलेंगे, विधायक सम्मेलन, ये कहां पर आयोजित किया गया था? ये भी आपका केरल में ही आयोजित किया गया था। ये कहां पर आयोजित किया गया था? केरल में ही इसको आयोजन किया गया था। मजा आ रहा है? बहुत बढ़िया, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा? चलो आगे बढ़ते हैं। तो ये तो हिंदी में हो गया। केरल की बात करते हैं तो चीफ मिनिस्टर पिनराई विजयन है, मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी से। गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान है। तिरुवनंतपुरम जो है कैपिटल सिटी है। इंडियन एलिफेंट स्टेट एनिमल है। ग्रेट हॉर्नबिल स्टेट बर्ड है। गोल्डन सावर ट्री जो है वो स्टेट ट्री है। कोकोनट जो है वो स्टेट ट्री है, कोकोनट स्टेट ट्री है। लोकसभा में 20 सीटें हैं, राज्यसभा में 9 सीटें हैं। अच्छा, चीफ जस्टिस ऑफ केरला बताओगे? Chief justice high court Kerala कौन है? केरला हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस वर्तमान समय में कौन है? याद रखिएगा एस मणि कुमार। एस मणि कुमार जो हैं वो वर्तमान समय में केरला हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं। बाकी डांस फॉर्म कथकली प्रमुख डांस फॉर्म है, मोहिनी अट्टम प्रमुख डांस फॉर्म है, कृष्णा अट्टम कहाँ का है, केरला का है, थय्याम कहाँ पर है, केरला का है, थुलाल कहाँ का है, कैया का है। और एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को पूर्ण राज्य का दर्जा पाया था। चौदह ज़िले आपको केरल में देखने को मिलेंगे। आगे चलते हैं, जून 2022 में किस शहर में तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय साहित्यिक उत्सव का उद्घाटन किया गया उनमें ये भारत का सबसे बड़ा साहित्य उत्सव है और ये आपका कहाँ पर आयोजित किया जा रहा है? ये आपका उड़ीसा के भुवनेश्वर में आयोजित, शिमला में किया गया, सॉरी माफ़ी चाहूँगा, शिमला में इसको आयोजन किया गया। 16 से 18 जून तक इसका आयोजन शिमला में किया गया। तो तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय साहित्यिक उत्सव उन्मेष, उन्मेष क्या है? एक साहित्यिक उत्सव है, लिटरेचर फेस्टिवल है। ये कहाँ पर आयोजित किया गया? शिमला के ऐतिहासिक गेटी थिएटर में आयोजित किया गया। इसका उद्घाटन केंद्रीय संस्कृति राज्य मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने किया है। यह देश का अब तक का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय साहित्यिक उत्सव है जिसका आयोजन पहली बार किया जा रहा है। तो उन्मेष बहुत इंपॉर्टेंट बन जाएगा, ये ज़रूर आपसे एग्ज़ाम में पूछा जाएगा। तो ये कहाँ पर आयोजित किया गया है? शिमला में आयोजित किया गया है। इसके अलावा हम लोग थोड़ा सा बात कर लेते हैं, क्योंकि साहित्यिक उत्सव की बात की गई तो बुक कैपिटल की बात कर लेते हैं, अंतरराष्ट्रीय न्यूज़ की। क्या बता सकते हैं कि 2023 के लिए बुक कैपिटल किसे चुना गया? 2023 के लिए जो बुक कैपिटल चुनी गई है वो है अकरा, घाना की राजधानी अकरा। तो 2022 के लिए बुक कैपिटल यानी इस साल के लिए बुक कैपिटल किसको चुना गया? 2022 के लिए बुक कैपिटल किसको चुना गया? फटाफट से बताओ। 2022 के लिए मैक्सिको वाला है भाई, 2022 के लिए मैक्सिको, ग्वादा ग्वादल जारा ऐसा कुछ है, ग्वादल जारा, ग्वादल जारा जो है ये मैक्सिको की है। ये कहाँ की है? मैक्सिको का है, इसको चुना गया। 2021 में बुक कैपिटल किसको चुना गया था? तबलीसी को, तबलीसी जॉर्जिया। अब मुझे ये बताओ कि ये बुक कैपिटल चुनता कौन है? तो ध्यान रखिएगा ये बुक कैपिटल चुनता कौन है? यूनेस्को। यूनेस्को का मुख्यालय कहां पर है? पेरिस, फ्रांस में। वर्तमान समय में इसकी हेड कौन है? आंद्रे अजोले। वर्तमान समय में इसकी हेड कौन है? आंद्रे अजोले। तो बुक कैपिटल के बारे में बात कर लिया। अभी हाल ही में चर्चा में रहा था कि यूनेस्को ने हमारे एक शहर को अभी क्रिएटिव सिटी नेटवर्क में डाला था और उसको आर्ट एंड क्राफ्ट की कैटेगरी में, यानी कि कला और संस्कृति की कैटेगरी में क्रिएटिव सिटी नेटवर्क में डाला था। वो शहर कौन सा था? तो याद रखिएगा वो शहर था श्रीनगर, वो शहर था श्रीनगर। और इस तरीके से छह शहर जो है वो भारत के क्रिएटिव सिटी नेटवर्क में शामिल है। ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं। अब कुछ ऐसे फेस्टिवल, अक्सर पूछ लेता है कि ये फेस्टिवल कहां मनाए जाते हैं। गंगा दशहरा ये कहां पर मनाया जाता है? ध्यान रखिएगा गंगा दशहरा जो है ये उत्तराखंड में मनाया जाता है। गंगा दशहरा कहां मनाते हैं? उत्तराखंड। क्योंकि फेस्टिवल की बात हुई तो मैंने कहा चलो थोड़ा सा स्टैटिक जीके भी दे देता हूं। गंगा महोत्सव जो है ये उत्तर प्रदेश में, कंफ्यूज मत मत होना। गंगा दशहरा जो है ये आपका उत्तराखंड में, गंगा महोत्सव उत्तर प्रदेश में, खर्ची पूजा त्रिपुरा में, खर्ची पूजा त्रिपुरा में, बोनालू बातुखुम्बा तेलंगाना, बोनालू बातुखुम्बा तेलंगाना, तेलंगाना। पोंगल, पोंगल तो पता ही होगा, है ना। पोंगल जो है ये तमिलनाडु में, और एक होता है अत्तुकल पोंगल, वो आपका केरला में होता है, अत्तुकल पोंगल ये तमिलनाडु में। थाईपूसम, नटंजलि ये तमिलनाडु के। लोसार, लोसार सिक्किम का प्रमुख फेस्टिवल है। लोसार और सागा दवा ये दोनों सिक्किम के प्रमुख फेस्टिवल हैं। गनगौर, तीज, बुंडी ये राजस्थान के प्रमुख फेस्टिवल हैं, ये राजस्थान के प्रमुख त्योहार हैं। आज थोड़े राज्य के करा दिए हैं, बाकी किसी दिन और करा देंगे। रथ यात्रा, राजा पर्व या नुखाई, नुआखाई जो है ये उड़ीसा का है। ये दोनों कहाँ के हैं? ये उड़ीसा के हैं, याद रखिएगा। ये कुछ ऐसे फेस्टिवल हैं जो अलग अलग जगह मनाए जाते हैं, जैसे गंगा दशहरा उत्तराखंड में, गंगा महोत्सव उत्तर प्रदेश में, खर्ची पूजा त्रिपुरा में, बोनालू बातुखुम्बा तेलंगाना में, पोंगल थाईपूसम नटांजलि तमिलनाडु में, लोसार सागादेवा सिक्किम में, और गनगौर तीज बुंडी राजस्थान में, रथ यात्रा राजा पर्व और नुखाई ये आपका उड़ीसा में, ठीक है। लद्दाख में भी मनाया जाता है लोसार, लेकिन प्रमुख फेस्टिवल ये है क्योंकि जो सिक्किम है, सिक्किम भी बौद्ध बौद्धिस्ट वो है, थोड़ा सा ज्यादा वहां पे बौद्ध संस्कृति वाले लोग रहते हैं, लद्दाख में भी रहते हैं। तो ये जहां जहां लोसार को बौद्ध संस्कृति के नौ वर्ष के रूप में मनाते हैं, तो जहां जहां भी आपको बुद्धिस्ट मिलेंगे वहां वहां लोसार मिलेगा। लेकिन अगर स्टेट वाइज देखा जाए तो इसकी शुरुआत सिक्किम से हुई थी। क्लियर दीपा, मजा आया? हाँ। आगे बढ़ते हैं। जून 2022 को आयोजित चांदीपुर से पृथ्वी दो का सफल परीक्षण किया गया। भारत की जो पहली इंडिजिनस मिसाइल है वो पृथ्वी ही मिसाइल है, और पृथ्वी दो का सफल परीक्षण किया गया। इसकी रेंज पहले 250 किलोमीटर होती थी, लेकिन अभी हाल ही में 350 किलोमीटर की रेंज का इसका परीक्षण किया गया। इसकी रेंज कहां तक बढ़ाई गई? 350। ये एक बैलिस्टिक मिसाइल है, याद रखिएगा। आगामी राष्ट्रमंडल खेल 2022 के लिए सैंतीस सदस्यीय भारतीय एथलेटिक्स टीम का नेतृत्व कौन करने जा रहा है? तो नीरज चोपड़ा। अभी पीसीएस में यह प्रश्न पूछा गया था कि जो आपके कॉमनवेल्थ गेम है वो 2022 में कहां पर आयोजित होंगे, तो वो आपको याद रखना है, वो आपके बर्मिंघम में होंगे। लेकिन यहां पर एक बहुत ही कर्रा क्वेश्चन मैं पूछने पूछने वाला हूं, 2026 के कहां पे होंगे? चार साल में होते हैं कॉमनवेल्थ गेम। कॉमनवेल्थ गेम की शुरुआत कब हुई थी? 1930 में। कॉमनवेल्थ देशों में कुल वर्तमान समय में कुल कितने कंट्री हैं? तो कॉमनवेल्थ देशों में कुल मिला के चौवन कंट्री है। कॉमनवेल्थ देशों में कुल मिला के कितने कंट्री हैं? चौवन कंट्री है। सबसे नया सदस्य कॉमनवेल्थ का कौन है? रवांडा। रवांडा की राजधानी क्या है? रवांडा की राजधानी है किगाली। रवांडा की राजधानी क्या है? किगाली। चौवन कंट्री जो है वर्तमान समय में इसके सदस्य हैं। 2026 का आपका कहां पर होगा? विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में। ये दोनों ही प्रश्न जो है आपको याद होगा कि मैंने जाने कितने बार पढ़ाया है, और ये अभी हाल ही में पीसीएस की जो अभी संडे को एग्जाम हुआ है उसमें पूछे गए। प्रश्न ये है कि 2022 में जो बर्मिंघम में खेल होने वाले हैं, बताओगे? नहीं बता पाओगे, मुझे नहीं लगता कि बता पाओ। तो मुझे गलत साबित करो और मुझे ये बताओ कि 2022 में जो खेल होने वाले हैं बर्मिंघम में, वो कॉमनवेल्थ गेम्स का कौन सा संस्करण है? लिखा तो नहीं है? नहीं लिखा है। कॉमनवेल्थ गेम चाइना हांगझोउ बेटा वो है, एशियन गेम है। कौन सा संस्करण जो है वो होने वाला है 2022 में? नहीं पता है, ध्यान रखिएगा 2022 में 22वां संस्करण होगा, 22 22 और 2023 में 23वां। पूछता है कि नहीं एडिशन, आपको पता है? तो ये चीजें ध्यान में रखनी होती हैं, थोड़ा थोड़ा ध्यान से देखे, ध्यान देके पढ़ाई करेंगे तो थोड़े एफर्ट में ज्यादा काम हो जाएगा। ट्वेंटी थर्ड जो है वो 2026 का है। 19 एशियन गेम था, 19 एशियन गेम होने वाला था हांगझोउ में, बट वो अभी टल, टल गया है कोविड नाइनटीन की वजह से, तो कंफ्यूज मत होइए। ये 22वां है 2022 में, 23वां 2026 में विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में होगा। ठीक, चलो आगे। तो ओलंपिक चैंपियन भाला फेंक खिलाड़ी नीरज चोपड़ा आगामी राष्ट्रमंडल खेलों में 2022 के लिए सैंतीस सदस्यीय भारतीय एथलेटिक टीम का नेतृत्व करेंगे। और अभी अभी मैं बता के आया कि कॉमनवेल्थ गेम की शुरुआत कब से हुई थी, अभी मैंने सन लिखा है, देखें जरा कितने लोगों ने ध्यान से पढ़ा है। और फिर कहोगे सर आपका पढ़ाया हुआ आता नहीं, मैं सब पढ़ाता हूं, तुम लोग ध्यान नहीं रख पाते। फटाफट बताओ। हम्म सर आप बहुत नियमित नहीं बेटा, तबीयत नहीं सही है मेरी, मैं क्लास ही ले रहा हूं, यही बहुत बड़ी बात है ना पुष्यमित्र जी। मैं समझता हूं कि मैं खुद नियमित नहीं हूं, मैं मानता हूं, मैं इस चीज को बहुत बुरा भी मानता हूं, मैं खुद डिसिप्लिन में रहने वाला आदमी हूं, लेकिन आप यकीन मानिए कि अगर मैं पूरी तरह से स्वस्थ होता तो आपको सब अभी कम से कम तीन तीन चार क्लासें मैं यूट्यूब पे ले रहा होता, करंट अफेयर्स आपका एकदम नियमित होता, सुबह उठ के पढ़ रहा होता। एक्चुअली में मैं जो दवाइयों का सेवन करता हूँ वो उन दवाइयों ने कहीं ना कहीं शरीर और माइंड को इतना डिस्टर्ब किया है कि जब नींद आनी चाहिए तो नींद नहीं आती, जब नहीं आनी चाहिए तब नींद आती है, थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया है मामला, तो उसको लिए मुझे समय चाहिए। और जैसे ही ये सारी चीज़ें सही होंगी, देखो अच्छे में तो सभी साथ देते हैं, जब सब कुछ सही होगा तो मेरे साथ बने रहोगे तो क्या फ़ायदा। दिक्कत तो ये ना कि अभी मैं परेशानियों के दौर में हूं और अभी मेरा साथ दो, नहीं, अभी मेरा साथ दोगे तो तुम मेरे अपने हो, और नहीं दोगे तो मतलब फिर तो स्वार्थ आ जाए कि पढ़ा रहा था आदमी तब तक साथ दिए, बीमार हो गया, परेशान हो गया तो बस निकल लिए, गलत बात है ना।
आ गया समझ में? इंग्लिश की क्लास होने से लगेगी इसी वीक से। तो पहला कब हुआ था? 1930 में। सैंतीस सदस्यों में तो अठारह महिलाएँ जाएँगी, उन्नीस पुरुष जाएँगे। ठीक। अट्ठाईस जुलाई से आठ अगस्त तक आयोजित किए जाएँगे, डेट याद रखिएगा, अट्ठाईस जुलाई से आठ अगस्त तक। ये लो भाई, ब्रिक्स राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर की बारहवीं बैठक की अध्यक्षता किस देश ने की है? तो इसकी अध्यक्षता जो है वो चाइना ने की। किसने की है इसकी अध्यक्षता? चाइना ने की। चाइना ने की, ब्राजील ने की। हाँ, इसकी अध्यक्षता जो है यांग जीजी ने बीजिंग में इसकी अध्यक्षता की है। इसमें ब्राजील, रूस, भारत, दक्षिण अफ्रीका और एनएसए नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स ने भाग लिया है। हमारे राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? अजीत डोभाल जी ने भाग लिया। ठीक है, किसने भाग लिया है? अजीत डोभाल। ठीक, आ गया है समझ में? हाँ, आगे बढ़ते हैं। तो ये अध्यक्षता किसने की है? चाइना ने की है। ब्रिक्स का आपको पता ही है कि ब्रिक्स की स्थापना कब हुई थी। कोई बताएगा ब्रिक्स की स्थापना कब हुई थी? कोई बताओ, मुझे याद नहीं आ रहा ब्रिक्स की स्थापना कब हुई थी। ब्रिक्स की स्थापना हुई थी 16 जून 2009 में, 16 जून 2009 में। ठीक है, और अभी 23 जून को, 23 जून को बैठक होनी है ब्रिक्स की, शिखर सम्मेलन। ये कहां पर होगा? ये आपका चाइना में ही होगा। इस बार सारी बैठक आपकी चाइना में होगी, अगली बार आपकी साउथ अफ्रीका में होगी। ठीक है, तो ब्रिक्स देशों में जो भी बैठक है वो यहां पर होगी। क्लियर है? 23 जून को होगी और इसमें आपकी चौदहवीं बैठक होगी। ये ये कौन सा एडिशन होगा? फोर्टीन, चौदहवां एडिशन ब्रिक्स का कहां पर होगा? आपका चाइना में आयोजित किया जाएगा। ठीक, चलो अच्छा, ब्रिक्स बैंक की बात कर लेते हैं, न्यू डेवलपमेंट बैंक। जरा बताओगे इसका मुख्यालय कहां पर है? आज ही अभी हाल ही में इसमें चार नए देश शामिल हुए। कौन कौन से? इजिप्ट, बांग्लादेश, यूएई और उरुग्वे इसमें शामिल हुए। इजिप्ट, बांग्लादेश और उरुग्वे जो है वो इसके अंदर शामिल हुए हैं, चार नए देश। इसके हेड कौन है? इसके हेड है मासा सुगु आसाकावा। मासा सुगु आसाकावा इसके हेड है, मासा सुगु आसाकावा इसके हेड है। एनडीबी का मुख्यालय कहां पर है? संघाई में। एनडीबी का मुख्यालय कहां पर है? न्यू डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय कहां पर है? संघाई में। ठीक, आगे बढ़ते हैं। केंद्र सरकार ने अग्निपथ स्कीम की ऊपरी आयु सीमा घट पहले साल के लिए 21 से 23 साल कर दी है। कौन सा बड़ा एहसान जता दिया है? इसके ऊपर चर्चा हम लोग डिटेल में करेंगे। आज शाम को मैं एक सेशन लेने वाला हूं, तो रात 9 बजे आइएगा कि अग्निपथ योजना सरकार का कदम सही या गलत, इसके बारे में सब कुछ बताऊंगा। और ये जो ट्रेन इन फूकी गई है इसके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे। तो ये हम लोग शाम के लिए रखते हैं कि इसमें डिटेल में क्या होने वाला है।
किस देश के पूर्व कप्तान सैंतीस वर्षीय विलियम पोर्टरफील्ड ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? तो स्कॉटलैंड के कप्तान है, इन्होंने अभी हाल ही में संन्यास ले लिया। और इसके अलावा आपके मिताली राज ने भी अभी क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया है। पद्म भूषण पुरस्कार विजेता और प्रसिद्ध भाषाविद प्रोफेसर जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया, उनका नाम था गोपीचंद नारंग। गोपीचंद नारंग जो है उनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। सबसे सम्मानित उर्दू आलोचकों और भाषाविदों में से एक एक प्रोफेसर गोपीचंद नारंग का जून 2022 में निधन हो गया। पद्म भूषण और साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रोफेसर नारंग ने उर्दू, हिंदी, अंग्रेजी भाषा में साहित्य, कविता, सांस्कृतिक अध्ययन पर पैंसठ से अधिक विद्वतापूर्ण और आलोचनात्मक पुस्तकें प्रकाशित की हैं। वह दिल्ली विश्वविद्यालय और जामिया मिलिया इस्लामिया में प्रोफेसर के रूप में कार्यरत थे। अब बारी आज के वन लाइनर की। विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस हर साल कब मनाया जाता है? सत्रह जून को। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने किस भारतीय अमेरिकी पेंटागन को एक शीर्ष पद के लिए नामित किया है? राधा एंगर प्लम। 16 जून 2022 को कहां पर भारत और जापान ने पहली बार भारत जापान वित्त वार्ता का आयोजन किया? नई दिल्ली। डॉक्टर जयशंकर और अनुराग ठाकुर ने मेजर ध्यानचंद स्टेडियम में दिल्ली में SAI sport authority of India के स्क्वैश कोर्ट का उद्घाटन किया है। ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रिपोर्ट के अनुसार अफोर्डेबल टैलेंट में किस राज्य को एशिया में प्रथम स्थान मिला है? केरल। जून 2022 में किस शहर में तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय साहित्यिक उत्सव का आयोजन किया गया? शिमला। जून 2022 को उड़ीसा में चांदीपुर से पृथ्वी का सफल परीक्षण किया गया। इसकी मारक क्षमता कितनी है? 350 किलोमीटर। आगामी राष्ट्रमंडल खेलों में सैंतीस सदस्यीय खेलों खिलाड़ियों का नेतृत्व कौन करेंगे? नीरज चोपड़ा। ब्रिक्स राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों की बारहवीं बैठक कहां पर आयोजित की जाएगी? चीन में। केंद्र सरकार ने अग्निपथ स्कीम की ऊपरी आयु सीमा पहले 21 वर्ष रखी थी, अब उसको बढ़ा करके 23 वर्ष कर दिया है। किस देश के पूर्व कप्तान ने सैंतीस वर्षीय विलियम पोर्टरफील्ड ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया? आयरलैंड। और पद्म भूषण पुरस्कार विजेता और प्रसिद्ध भाषाविद प्रोफेसर, उनका जून 2022 में निधन हो गया, गोपीचंद नारंग। और ये आप इंग्लिश का लेना चाहते हैं स्क्रीनशॉट तो ले सकते हैं। देन निम्नलिखित में से किसने शून्यकाल शब्द गढ़ा? तो शून्यकाल शब्द जो है ये भारतीय संविधान में आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगा। सर्वप्रथम ये प्रश्न ने बताया था। तो भारतीय संविधान में शून्यकाल की चर्चा नहीं है। शून्यकाल प्रश्नकाल के बाद होता है। भारत की मीडिया ने शून्यकाल नाम शब्द गढ़ा था 1960 के दशक में। आज का प्रश्न है, state of India bird report 2020 के अनुसार किस पक्षी प्रजाति की जनसंख्या में बड़ी वृद्धि दिखाई दी है? वैसे तो पक्षियां पक्षी कम हो रहे हैं, लेकिन ऐसा कौन सा पक्षी है जो इंडिया में बढ़ता चला जा रहा है? भारतीय मोर, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, आम शुतुरमुर्ग या तुर्की? कौन सा ऐसा पक्षी है जो लगातार बढ़ता चला जा रहा है? ठीक है, चलो कोई बात नहीं, अगर वो नहीं देखना चाहते हैं तो नहीं देखने दें। सबसे बड़ी बात यह कि आप जो पढ़ रहे हैं पुष्यमित्र सिंह, आप उसके लिए परेशान मत हो, आप संतुष्ट होकर यहाँ से जाएं। अब कहना टाइमिंग सही नहीं है तो मजबूरी है मेरी, मैं खुद चाहता हूँ कि टाइमिंग सही रहे। भाई अब मान लो मैं दस बजे करंट अफेयर ले रहा हूँ तो कहीं ना कहीं मेरा मेरा ही तो टाइम लॉस हो रहा है। जो काम मेरा पाँच बजे हो जाना चाहिए वो दस बजे तक नहीं हुआ। तो अल्टीमेटली मैं इसको पूरी तरह से महसूस करूंगा। और बारह बजे के बाद लेंगे वाला वर्ड मतलब हम्म। चलो फ़िलहाल आज के लिए इतना ही। Thank you so much, bye bye, take care, ध्यान रखिएगा। pdf आपको ऐप पर उपलब्ध हो जाएगी। और थैंक यू पुष्पमित्र की आपने हमारा वीडियो शेयर किया। आप उनसे एक बार और कहिएगा कि भाई कंटेंट से क्या मतलब, आप दिन भर में आएगा ही वीडियो, आप शाम का टाइम बना लो, शाम को हर हाल में आ जाएगा, आप शाम को देख लो। कंटेंट इंपॉर्टेंट है, टाइमिंग इतना इंपॉर्टेंट नहीं। अगर मैं आपको बहुत कम समय में इतनी चीजें दे रहा हूँ और वो आपके एग्जाम ओरिएंटेड है, सिर्फ डायरेक्ट एग्जाम में आ रही है, तो इससे बेटर कुछ हो नहीं सकता। ठीक, चलिए। ऐप काम नहीं कर रहा है, बिल्कुल करेगा, आप मुझे मैसेज करिएगा, काम करेगा।